ग्राम बुडदा में जमीनी विवाद के चलते कपिल धाकड़ को मारी गोली, मरणासन्न हालत में ग्वालियर रेफर। खबर पोहरी से आ रही है। खबर पोहरी अनुविभाग के गोवर्धन थाना क्षेत्र के बुढ़दा गांव की है, जहां जमीनी विवाद को लेकर एक युवक पर गांव के ही आरोपियों ने प्राण घातक हमला बोल दिया। इस हादसे में एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। घायल युवक को उपचार के लिए ग्वालियर अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां युवक की हालत नाजुक बताई जा रही है। जानकारी के अनुसार कपिल पुत्र घनश्याम धाकड़ उम्र 26 साल निवासी बुढ़दा ने पुलिस को बताया है कि बीती रात्रि लगभग 11 बजे वह अपनी दुकान के बाहर शौच के लिए निकला था, तभी जमीन के पुराने विवाद को लेकर आरोपी बंटी धाकड़ उर्फ प्रदीप धाकड़ अपने चार साथियों के साथ आया और उसने युवक को घेर कर उसमें कट्टे से गोली मार दी। उसके बाद आरोपियों ने युवक पर लाठियों से जानलेवा हमला बोल दिया। इस हादसे में कपिल गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसे उपचार के लिए ग्वालियर रेफर किया गया है। गोली युवक के दाहिने तरफ सीने में लगी है, जिससे युवक मरणासन्न हालत में है। इस मामले को लेकर गांव में विवाद के हालत निर्मित हो गए हैं, जिसे लेकर पुलिस ने गांव को छावनी बना दिया है। साथ ही इस मामले में आरोपी बंटी धाकड़ और उसके साथियों के खिलाफ धारा 307, 147, 148 भादवी के तहत मामला दर्ज कर विवेचना में ले लिया है। बैराड़ से धर्मेंद्र शर्मा की खास रिपोर्ट।